पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस तरह से मिली जुली हर तरह के सवालों को देखते हैं, क्योंकि ये जो है एक नंबर सिस्टम का पार्ट हो जाता है, लेकिन जिसे हमें नेचुरल एवरेज में पढ़ना है तो इस टाइप के क्वेश्चंस को भी हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। लेकिन उसके पहले आप लोगों को एक बात जानना पड़ेगा, जैसे मान लो कभी भी हम एवरेज की बात करते हैं तो एवरेज का आपको बेसिक फॉर्मूला ध्यान होगा कि एवरेज यानी औसत का जो मतलब होता है उसका मतलब होता है total sum upon total number. क्या होता है? Total sum upon total number. कितने नंबर हैं उसको भाग, देखो टोटल सम को भाग करना होता है किसके साथ? टोटल नंबर के साथ, ठीक है। ये एवरेज का मेन फॉर्मूला होता है और इसके आधार पर जो है एक बार आप लोग ये टेबल को ध्यान रख लीजिए। जैसे अगर हम बात करें नंबर्स की, नेचुरल नंबर हो गए, ठीक है, तो नेचुरल नंबर हो गया, वोल नंबर हो गया, तो नेचुरल नंबर का पहले टोटल सम क्या होता है, ये टेबल आप लोगों को याद रखना है, ये आपके पेपर के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो नेचुरल नंबर का जो सम होता है या किसी भी सीरीज का n into n plus one by two, n into n plus one by two, और उनका जो औसत होता है वो होता है n plus one by two. यहाँ पर मैंने एक वर्ड लिखा है ऑफ, ठीक है, एक किसी भी सीरीज का, किसी भी सीरीज का मतलब ये सम नहीं होगा, किसी भी सीरीज में जो औसत होगी वो हमारी सेम होगी। आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा कोई भी अरिथमेटिक प्रोग्रेशन के सीरीज का अगर आपको औसत निकालना है तो पहली संख्या और आखिरी संख्या को जोड़ के क्या करना है, आधा कर देना है। तो यहाँ पर ऑफ एनी एपी सीरीज का मतलब ये है कि किसी भी संख्या, जैसे मान लो दो चार छः आठ दस चल रहा है, तो पहली संख्या और आखिरी संख्या को जोड़ के भाग कर देंगे तो वो उनका औसत हो जाएगा, ठीक है। तो नेचुरल नंबर के केस में हमारा होगा n into n plus one by two, ये इनका सम होता है, टोटल सम होता है। जैसे शुरू के दस संख्याओं का हमारा टोटल सम बोल दे तो n into n plus one by two, बीस संख्याओं का बोल दे बीस इंटू बीस प्लस एक बटे दो, ये सम हो गया और ये इनका औसत हो गया, ठीक है। उसी तरीके से फर्स्ट एंड ऑड नंबर बोल दे यहाँ पर, ठीक है, ऑड नंबर का जो है यहाँ पर हमें बोले सम निकालने को, तो ऑड नंबर का सम जो होता है वो एन स्क्वायर होता है। यानी अगर मैं आपसे बोलूं पहली दस संख्याओं, पहली दस ऑड संख्याओं का सम कितना होगा तो दस का स्क्वायर सौ, पहली ग्यारह संख्याओं का सम कितना होगा, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस, ठीक है। पहली ग्यारह, हमेशा याद रखना word first and odd number, ऐसा नहीं है कि 11 से लेकर जो है निन्यानवे तक उनका बोला जाए तो आप उस तरीके से निकालें, हमेशा ये फर्स्ट के लिए काम करता है। अब बोलेंगे सर 11 से लेकर मान लो 17 तक जितने ऑड नंबर हैं उनका एवरेज पूछे तो क्या करेंगे, तो उस केस में 1 से लेकर 17 तक का निकालेंगे, फिर 1 से 11 तक या 1 से 9 तक का निकालकर हम उसमें से घटा देंगे।
तो हमारा 11 से जो है वो 17 तक की वैल्यू आ जाएगी। तो हमेशा ध्यान रखना है फ़र्स्ट एन ऑड नंबर का जो सम होता है वो एन स्क्वायर होता है और इस टोटल सम को जब एन के साथ भाग कर देंगे तो वो एन में बदल जाएगा। टोटल सम को जब एन के साथ भाग करेंगे तो एन कट जाता है, एन प्लस वन टू हो जाता है। फ़र्स्ट एन इवन नंबर की अगर हम बात करते हैं तो इवन नंबर का जो सम होता है वो होता है n into n plus one, यानी शुरू के तीन इवन नंबर यानी दो चार छः, इनका सम अगर पता करना है तो तीन इंटू तीन प्लस एक यानी बारह आएगा, और ऐसे भी दो जमा चार जमा छः जो होता है वो बारह होता है। तो ये तो इनका सम दे देगा। अगर हम इनके औसत की बात करेंगे तो इनके सम को हम एन के साथ डिवाइड कर देंगे, क्योंकि एवरेज बराबर क्या होता है, total sum upon total number. यहाँ पर एन नंबर है, एन से भाग करने पर ये क्या आ जाएगा, औसत। तो नेचुरल नंबर हो गया, ऑड नंबर हो गया, इवन नंबर हो गया। स्क्वायर की बात करते हैं कि शुरू के पाँच स्क्वायर, शुरू के पाँच नेचुरल नंबर का स्क्वायर, एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, इनका सम कितना होगा? तो n into n plus one into two n plus one upon six, ये इनका सम होता है। और सम को जब हम n के साथ भाग कर देते हैं तो ये इनका क्या बना देता है, एवरेज बना देता है। n खत्म हो जाएगा, n plus one into two n plus one by six. उसी तरीके से अगर हम क्यूब की बात करें तो क्यूब आसान होता है याद करना। नेचुरल नंबर वाले का स्क्वायर कर दो तो ये क्यूब में काम आ जाता है। आप देखो n into n plus one by two, इसका वोल स्क्वायर कर दो तो इसका सम हो जाता है। और इस सम को अगर हम n के साथ भाग करेंगे, n के साथ भाग करेंगे तो n square यहाँ आया होगा वो n में बदल जाएगा, n plus वोल का वोल स्क्वायर और दो का स्क्वायर कितना हो गया, चार हो गया। अब पूछोगे सर ये टेबल का क्या करना है, तो भाई इस टेबल को याद करना है। आपके टिप्स पर आपको पता होना चाहिए कि शुरू के n odd number का जो है सम क्या होगा, एवरेज क्या होगा, इवन का सम क्या होगा, एवरेज क्या होगा, ऑड का सम क्या होगा, एवरीथिंग आपको याद होना चाहिए। जो भी हमने यहाँ टेबल में दे रखा है ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे सामने आपके सामने है। क्वेश्चन में यहाँ पर कहा गया है average of all the prime and composite number up to hundred. देखो कोई भी नेचुरल नंबर की जो सीरीज होती है ना, वो सारे के सारे क्या होते हैं, प्राइम और कंपोजिट होते हैं। जैसे मानो फर्क क्या होता है, एक हो गया हमारा नेचुरल नंबर। अगर हम नेचुरल नंबर की बात करते हैं तो नेचुरल नंबर किस संख्याओं को हम कहते हैं, नेचुरल नंबर वो संख्याएँ होती हैं जो एक हो गया, दो हो गया, तीन, ये गिनती से चलती हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं अलग पन्ने में बताता हूँ तो ज्यादा क्लियर हो जाएगा। नेचुरल नंबर हम किसे कहते हैं जानना पड़ेगा, नंबर के फॉर्म को जानना पड़ेगा, नहीं तो गलती हो सकती है। बचपन में पढ़ा होगा आप लोगों ने, तो नेचुरल नंबर हम बोलते हैं एक दो तीन, मतलब गिनती की सभी संख्याएँ, लेकिन वो शुरू कहाँ से हुई होंगी, वो शुरू हुई होंगी एक से। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर वोल नंबर की, तो वोल नंबर हमारा कौन सा सीरीज होता है, वोल नंबर सेम रहता है सारे के सारे natural number but along with zero, यानी जीरो एक तीन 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 तक कहाँ से जाता है, एन तक।
तो नेचुरल और वोल नंबर में ये फ़र्क होता है कि नेचुरल नंबर की गिनती एक से अनंत तक जाती है और वोल नंबर की गिनती ज़ीरो से अनंत तक जाती है, ठीक है? तीसरा जो आता है वो हमारा आता है प्राइम नंबर। प्राइम नंबर हम किसे कहते हैं? देखो, प्राइम नंबर वो संख्या होती है जिसके कम से कम दो फैक्टर होते हैं, एक एक होता है और दूसरा वो खुद संख्या होती है। जैसे मान लो मैंने कहा तेईस, अब तेईस को भाग करने वाला दुनिया में सिर्फ़ दो संख्या है, वो तो या तो एक है और नहीं तो दूसरा वो खुद है तेईस है। तो यानी प्राइम नंबर का जो डेफिनेशन होता है वो ये होता है, एक ऐसी संख्या जो या तो खुद से भाग हो नहीं तो एक से भाग हो, ठीक है। एक ऐसी संख्या जो एक से भी भाग हो और खुद से भी भाग हो, मतलब कम से कम प्राइम के दो फैक्टर हो गए, एक वो खुद और दूसरा जो हो गया वो एक हो गया। इसके अलावा वो किसी और से कटे ही नहीं, उसको हम कहते हैं प्राइम नंबर। तो प्राइम नंबर में सबसे छोटा प्राइम नंबर होता है दो, फिर आता है तीन, फिर पाँच हो गया, सात हो गया, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस और इस तरीके से ये सीरीज चलते रहती है। इसमें कोई भी ऐसी संख्या नहीं है जो किसी और संख्या से कटती हो खुद के अलावा, ठीक है। इसमें एक बड़ा इंटरेस्टिंग बात पूछा जाता है प्राइम नंबर में। तो प्राइम नंबर में याद रखना इकलौता दो ऐसा नंबर है जो इवन होता है और बाकी सारे प्राइम नंबर सारे के सारे क्या होते हैं, ऑड होते हैं। प्राइम नंबर में इकलौता दो ऐसी संख्या है, दो जो है वो क्या है, हमारा इवन है, और बाकी जितने प्राइम नंबर हैं वो सारे के सारे क्या होंगे, ऑड होंगे, क्योंकि कोई भी दूसरा इवन नंबर आएगा उसका फैक्टर दो हो जाएगा। जैसे चार आ गया, चार का फैक्टर दो भी है तो वो प्राइम नहीं कहलाएगा, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं कंपोजिट नंबर की। एक होता है कंपोजिट नंबर। कंपोजिट नंबर किसे कहते हैं? तो कंपोजिट नंबर वो कहते हैं जो प्राइम नहीं हो, जो संख्या प्राइम नहीं हो उसे हम कंपोजिट नंबर कहते हैं। अब बोलोगे कंपोजिट नंबर एक से शुरू होगा तो नहीं, एक हमेशा ध्यान रखना वन ना प्राइम है और ना कंपोजिट है। वन एक ऐसी संख्या है जो ना ही प्राइम है और ना ही कंपोजिट है, यानी वन हो गया, ठीक है, वन प्राइम नहीं है, कंपोजिट नहीं है, दो प्राइम है, तीन प्राइम है, तो सबसे छोटा कंपोजिट नंबर जो है वो चार है, चार हो गया, पांच हो गया, ठीक है, पांच तो प्राइम नंबर हमारा हो गया, छः हो गया यहाँ पर, सात प्राइम नंबर हो गया, आठ हो गया, नौ जो है वो हमारा हो गया, दस हो गया, इस तरीके से। मतलब जो संख्या प्राइम नहीं होती है वो कंपोजिट हो जाती है, ठीक है, ये बात को ध्यान रखना है। उसके बाद अगर हम बात करें एक छोटा सा प्यारा सा नोट का, तो आपको नोट ध्यान रखना है। नोट क्या ध्यान रखना है, one is neither prime nor composite, one is neither prime और नॉर कंपोजिट, इस बात को ध्यान रखें। वन ना ही प्राइम है और ना ही कंपोजिट है। अगर आप इसको गूगल करेंगे तो दस ऐसे रीजन आ जाएंगे जो इसका रीजन होगा। प्राइम इसीलिए नहीं हो सकता है क्योंकि सिर्फ इसका एक फैक्टर है, ठीक है।
इस बात को ध्यान दें। तो वन के बारे में मैं आपको गूगल करके भी बता देता हूँ आपके सामने कि वन क्या है, प्राइम है कि कंपोजिट है। आपको दस रीज़न मिल जाएँगे यहाँ पर, ठीक है, जो अलग अलग मैथमेटिशियंस ने प्रूफ डाले हैं, आप उसको पढ़ सकते हैं। वन इज़, ठीक है, प्राइम और कंपोजिट। मान लो हमने गूगल से सवाल पूछा, ठीक है, प्राइम और कंपोजिट, ठीक है, और क्यों है, तो सवाल में आएगा one is not a prime number because for a prime number number should have two divisor, one and itself, लेकिन वन का सिर्फ एक ही डिवाइजर है, इस वजह से जो है वो प्राइम नहीं है। And one it is not composite number because number to a composite number when it has a divisor which is not one and itself, ठीक है। तो यहाँ पर हर बात जो है कही गई है कि वन जो है कंपोजिट नहीं है, क्योंकि किसी भी नंबर का कंपोजिट नंबर वो तब होता है जब उसका divisor which is not one and itself, so it has only one divisor that is one, hence it neither prime nor composite. साफ लिखा है hence one is neither prime nor composite. तो सीडीएस में एक सवाल आया था, सवाल हमारा ये पूछा गया था सबसे छोटा कंपोजिट नंबर कौन सा होता है। ऑप्शन दिया गया था एक, फिर दो, तीन, चार, पाँच, मान लो ऐसे करके, तो बहुत बच्चों ने उत्तर उसमें वन दे दिया था। तो याद रखना है वन ना प्राइम है ना कंपोजिट है, ठीक है। चलिए, तो जैसे यहाँ पर सवाल थोड़ा ट्रिकी हो गया, पहले बच्चों का उत्तर कुछ और आता और वो गलती कर देते, सीधा n into n plus one by two का फॉर्मूला लगा देते, लेकिन यहाँ पर वो फॉर्मूला नहीं लगाना है। आपसे ये नहीं पूछा गया है कि शुरू के जो है वो 100 नेचुरल नंबर का सम बताओ। अगर शुरू के 100 नेचुरल नंबर का सम बताना होता तो n into n plus one by two लगाते, n के जगह पर 100 रखते तो बोलते 100 इंटू एक सौ एक बटे दो, ठीक है, और तब यहाँ पर जो है आप गुना कर दे इससे तो ये आ जाता है सौ इंटू एक सौ एक पचास दशमलव पाँच, ठीक है। या इनका सम जो होता है वो क्या होता है, शुरू के 100 नेचुरल नंबर का जो आ, देखो शुरू के 100 नेचुरल नंबर का अगर आपको मान लो बोलता एवरेज बताने को, तो आप बोलते सर शुरू का 100 नेचुरल नंबर का मतलब देखो यहाँ पर मैंने आपको क्या कहा, अगर हम बात करें नेचुरल नंबर की, समझना मेरी बात को, अगर हम बात करें नेचुरल नंबर की तो नेचुरल नंबर का मतलब हो गया ये गिनती शुरू होती है एक दो तीन चार और कहाँ तक बोला है, सौ तक बोला है, तो सौ तक लेना है। मैंने आपको क्या कहा, किसी भी संख्या का औसत, किसी भी सीरीज का औसत निकालना है तो एवरेज निकालने के लिए उसके पहले और उसके आखिरी को जोड़कर क्या कर दो, दो से भाग कर दो। तो पहले और आखिरी को जोड़ के भाग कर दो तो कितना हो जाएगा, सौ जमा एक, एक सौ एक बटे दो यानी साढ़े पचास। लेकिन हमारे सवाल में वो नहीं पूछा, हमारे सवाल में बोला है सभी प्राइम और कंपोजिट नंबर, ठीक है। तो प्राइम नंबर शुरू कहाँ से होते हैं, दो से, तीन से, चार से, ऐसे कर करके, और कंपोजिट हो गए दो तीन चार। मतलब ये हमसे सवाल में पूछा गया है कि बेटा तुमको वन नहीं लेना है, वन नहीं लेना है, मतलब आपकी शुरू होगी दो से लेकर सीरीज, ठीक है, और वो कहाँ तक जाएगी, अप टू हंड्रेड तक जाएगी, अप टू हंड्रेड तक, यानी दो से लेकर जाएगी सीरीज सौ तक। तो हमें इसका औसत बताना है दो तीन चार ऐसे कर करके, तो इसका जो एवरेज आएगा वो कितना आएगा, सौ जमा दो, एक सौ दो बटे कितना हो जाएगा दो, यानी हमारा उत्तर जो होगा वो इक्यावन होगा, फिफ्टी वन जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा।
ठीक है, जितने बच्चे अगर 50.5 देते वो गलत उत्तर देते, इस बात का ध्यान रखिए। 50.5 हम तब देंगे जब हमसे नेचुरल नंबर पूछा जाएगा। हमसे पूछा गया है प्राइम प्लस कंपोजिट, और जो हमने आपसे एक छोटी सी बात हमने बताई थी आपसे, वो क्या बताई थी अभी आपको समझ में आ गया होगा कि वन जो होता है वो ना प्राइम होता है ना कंपोजिट होता है, इसीलिए हम ये सीरीज को वन से शुरू ना करके दो से करेंगे, और इसीलिए हमारा उत्तर साढ़े पचास ना आकर इक्यावन आएगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखिए। कहा गया है 30 कॉन्टिन्यूअस नेचुरल नंबर जो है उनका जो है एवरेज साढ़े पंद्रह है, अगर अगले छह नंबर को हम इंक्लूड कर दे तो नया एवरेज क्या होगा। अब देखो एक नंबर में भी आपको इंक्लूड और एक्सक्लूड का कंसेप्ट पढ़ना है, बड़े अच्छे तरीके से आप समझ पाएंगे एक एक बात को। पहले नेचुरल नंबर में मैं आपको बताऊंगा, फिर इवन नंबर में। देखो एक सीरीज होती है, आप सभी समझदार बच्चे हैं, मेरी बात को समझ पाएंगे। देखिएगा, जैसे मान लो हमने क्या कहा, एक एक छोटी छोटी बात को हम आपको समझाना चाहते हैं, समझिए। ठीक है, नेचुरल नंबर होता है एक दो तीन, मान लो ये हमारे तीन लोग हो गए, ठीक है, और इनका जब हम औसत निकालेंगे तो कभी भी जब ऑड संख्याएं होती हैं तो औसत बीच वाला होता है, यानी इन तीन संख्याओं का जो एवरेज आएगा वो कितना आएगा, वो एवरेज हमारा दो आएगा। आप देख लो तीन दो पाँच एक छः, छः बटे तीन, औसत कितना आया, दो आया। अब हमारे एग्जामिनर ने कहा कि इस सीरीज के अगले दो नंबर को भी आप इसमें ऐड कर दो, तो आप बोलेंगे एक दो तीन तो था ही था, दो नंबर को और हमने ऐड कर दिया। यहाँ पर जो इनका औसत होगा वो हमेशा बीच वाला होगा, आप जोड़ कर भी पाँच से भाग कर सकते हो, पाँच चार नौ प्लस तीन प्लस दो प्लस एक बटे पाँच तो भी तीन आएगा। तो आपका औसत कितना आ गया, आपका औसत तीन आ गया। ठीक है, तो आपने यहाँ पर क्या सीखा, आपने सीखा कि जैसे मैंने दो और संख्याओं को ऐड किया, देखो मैंने संख्याओं में कितने की एडिशन की, दो और संख्याओं को ऐड कर दिया तो मेरा एवरेज एक से भागा। ठीक है, यानी दो नंबर के चलते, दो नंबर के चलते मेरा एवरेज एक से भाग रहा है। तो अगर मैं चार नंबर को ऐड करूंगा तो मेरा एवरेज दो से बढ़ेगा, मैं छह नंबर को ऐड करूंगा तो मेरा एवरेज आठ से बढ़ेगा, इस तरीके से छह से करूंगा तो तीन से बढ़ेगा। ठीक है, तो ये तो हमारा किस में हो गया, ये नेचुरल नंबर के सीरीज में हो गया। लेकिन क्या कोई ऐसा ट्रिक होगा जो हर सीरीज में काम आए? बिल्कुल होगा। मान लो कल के दिन मैं आपको ऑड नंबर का एग्जाम्पल देता हूं। जैसे ऑड नंबर क्या होते हैं, ऑड नंबर में आपने कहा कि सर एक तीन और पांच, शुरू के तीन ऑड नंबर लिए हैं तो इनका जो एवरेज आता है हमेशा बीच वाला आता है, तीन आता है। इस टर्म के अगले दो ऑड नंबर को मैंने ऐड कर दिया, यानी एक तीन पांच सात और नौ। ठीक है, अब इसका औसत कितना होगा, पांच होगा। तो दो नंबर ऐड किया तो औसत मेरा कितना आ गया, पांच। दो नंबर के ऐड करने के चलते औसत मेरा दो से बढ़ गया। तीन नंबर को ऐड करता औसत तीन से बढ़ता, चार नंबर को ऐड करता औसत चार से बढ़ता। इसी तरीके से अगर आप इवन सीरीज की बात करोगे, इवन नंबर में बात करोगे तो देखो शुरू के तीन इवन नंबर की बात करो तो इवन नंबर होते दो चार छः, इनका औसत कितना है, चार है।
ठीक है, अगली दो इवन संख्याओं को ऐड कर दो, यानी दो चार हो गया, छह हो गया, दो और इवन संख्या है, मतलब मान लो अगली संख्या आठ है, दस है, अब इनका औसत हो जाएगा छह। ठीक है, तो जहाँ पर पहले इनका औसत चार आ रहा था, अब इनका औसत छह आ रहा है। औसत में कितने की बढ़त हो गई? दो की बढ़त हो गई। यहाँ पर औसत की बढ़त कितनी हो गई? दो की बढ़त हो गई। यहाँ पर औसत की बढ़त कितनी हो गई? दो की बढ़त हो गई। यहाँ भी दो संख्याएँ बढ़ाई हैं, यहाँ भी दो संख्याएँ बढ़ाई हैं, यहाँ भी दो संख्याएँ बढ़ाई हैं। तो क्यों यहाँ पर एक से बढ़ रहा है, यहाँ दो से बढ़ रहा है, यहाँ दो से बढ़ रहा है? उसके पीछे का रीजन है। रीजन ये है कि आपको समझना पड़ेगा, जब भी आप किसी नई संख्या को किसी भी सीरीज में ऐड करते हैं, जब भी आप किसी नई संख्या को किसी भी सीरीज में ऐड करते हैं तो आपका औसत उनके अंतर के आधे से बढ़ता है। यानी अगर हम बात करें इंक्रीज इन एवरेज की, इंक्रीज इन एवरेज, कोई भी नंबर के चलते एवरेज में कितने का बढ़त होगा? अगर हम एक नंबर को ऐड करेंगे तो औसत कितने से बढ़ेगा, दो नंबर को ऐड करेंगे तो कितने से बढ़ेगा। तो ये जो है इनके डिफरेंस का आधा से बढ़ता है। एक और दो का अंतर हमेशा याद रखना उनके डिफरेंस के आधा से बढ़ेगा, बस और कुछ नहीं, हमेशा उनके डिफरेंस से आधे से बढ़ेगा। क्लियर है? जैसे यहाँ पर इनका अंतर कितने का है, दो और एक का अंतर एक का है, तो एक के चलते एक का आधा, यानी प्रत्येक संख्या के चलते यहाँ एवरेज पॉइंट फाइव से बढ़ेगा। दो लोगों को लाओगे तो वन से बढ़ेगा, तीन लोगों को लाओगे वन पॉइंट फाइव एवरेज बढ़ जाएगा, चार लोगों को लाओगे तो टू से बढ़ जाएगा। यहाँ पर बात करो, यहाँ इनका अंतर कितने का है, दो का है, तो अंतर के आधे से औसत में बढ़त होती है, यानी दो का आधा एक, यानी हर नई संख्या के चलते औसत एक से बढ़ जाएगा, इसलिए दो संख्याओं के लाने के चलते औसत हमारा दो से बढ़ गया है। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं इवन में। देखो अंतर कितना है, दो का है, दो का आधा कितना, एक हो गया, यानी प्रत्येक संख्या के चलते औसत एक से बढ़ेगा, तो दो संख्याओं के औसत हमारा कितना बढ़ेगा, दो का। ये किसी भी सीरीज में आप मेरा ये गोल्डन फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपको बोलता है कि ये हमारा सात का सीरीज है, सात, चौदह और इक्कीस, ठीक है, तो इसका औसत हमेशा कितना होगा, चौदह होगा, तो आपने लिखा चौदह। अब मान लो इसकी अगली दो मल्टीपल भी हम यहाँ पर जोड़ देते हैं, अगला दो मल्टीपल, तो सात हो गया, चौदह हो गया, इक्कीस हो गया, सात चौके अट्ठाईस और सात पचे पैंतीस। अब अगले दो मल्टीपल मैंने इसके ऐड कर दिए, तो मेरा जो है औसत क्या हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा, हमेशा बीच वाला नंबर। अब आप यहाँ पर समझेंगे, आप बोलेंगे सर देखो इंक्रीज का मतलब क्या हो गया, औसत में इंक्रीज कितने का होगा, तो आपने कहा सर इनके अंतर के आधा से, चौदह और सात, सात के आधा से एक संख्या के चलते इतने से बढ़ेगा। आपने कितनी संख्या बढ़ाई है, दो संख्या बढ़ाई है, तो आपका औसत जो है वो सात से बढ़ जाएगा, और आप देखिए आपका औसत सात से बढ़ गया है। अगर तीन संख्याओं का पता करना होगा तो हम इसको तीन से गुना करेंगे, अंतर के आधा इंटू इतना। अगर चार संख्याओं के चलते पता करना होगा चार से करेंगे और पुराने वाले औसत में जोड़ देंगे, तो ये हमारी क्या हो जाएगी, वैल्यू हो जाएगी। क्लियर है, समझ में आया बात? तो हमसे जो सवाल पूछा गया वो यही पूछा गया है कि तीस संख्याओं का औसत आपके साढ़ा पंद्रह है।
ठीक है, अगले छह नंबर को आप ऐड कर देते हैं और ये नेचुरल नंबर है तो आपका नया एवरेज क्या होगा? तो आप बोलेंगे नया वाला एवरेज जो होगा वो क्या होगा समझिएगा। नया वाला जो एवरेज होगा वो ये होगा कि पुराना वाला एवरेज तो रहेगा ही रहेगा प्लस पुराना वाला एवरेज तो रहेगा ही रहेगा प्लस हर संख्या के चलते औसत कितने से बढ़ती है वो समझो तो प्रत्येक संख्या के चलते औसत, देखो डिफरेंस का, ठीक है, समझना मेरी बात, नेचुरल नंबर का जो अंतर होता है वो कितने का होता है, एक का होता है, तो डिफरेंस का आधा, और जितनी संख्याएँ बोली गई हैं, छह संख्याएँ बोली गई हैं, तो छह से आप इसको क्या करेंगे, काटेंगे तो बटे तीन। पुराने वाले औसत में आपको तीन जोड़ना है, साढ़ा पंद्रह में तीन जोड़ दीजिए, साढ़ा अठारह जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। आप ऐसे भी समझ पाएँगे बिना बनाए कि देखो हर संख्या के चलते औसत आधे से बढ़ेगा, छह संख्याओं के चलते औसत तीन से बढ़ेगा, पुराना औसत साढ़ा पंद्रह था, नया औसत साढ़े अठारह हो जाएगा। तो वही मैंने कहा नया वाला औसत बराबर पुराने वाले औसत प्लस डिफरेंस, नेचुरल नंबर में डिफरेंस होता है कितना, एक एक का, डिफरेंस का आधा, और जितने नंबर की बात हुई है उतने से हम क्या करेंगे, गुना करेंगे। चलिए अगला सवाल देखिए, जैसे कहा गया है कि 25 कॉन्टिन्यूअस नेचुरल नंबर का औसत के है, अगर लास्ट के पाँच नंबर को हम एक्सक्लूड कर देते हैं, निकाल देते हैं अंतिम के पाँच संख्याओं को, तो औसत हमारा क्या होगा। देखो अंतिम के पाँच निकालो, शुरू के पाँच निकालो, दोनों में बहुत बड़ा फर्क होता है, दोनों में छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना होता है, वो हम समझ सकते हैं, आगे मैं आपको चलकर बताऊँगा। ठीक है, जैसे अभी आपने पढ़ा इंक्लूड करने का, तो आप पढ़ेंगे अभी एक्सक्लूड करने का। समझिए, जैसे मान लीजिए मैंने आपको कहा एक छोटी सी बात कि ये हमारा एक सीरीज है एक दो तीन, ठीक है, चार और मान लीजिए पाँच, ठीक है, इसका अभी औसत कहाँ पर है, इसका आपका एवरेज जो है वो ये है। मैंने कहा कि इसके लास्ट के आप दो संख्याओं को निकाल के फेंक दो, चार और पाँच को आप निकालना है और फेंक देना है आखिरी का, तो आपका सीरीज हो जाएगा एक दो और तीन, यानी अब आपका औसत कितना हो जाएगा, अब आपका औसत दो का हो जाएगा। अब आपका औसत कितने का हो जाएगा, दो का। तो यहाँ पर आपने देखा कि दो संख्याएँ गई हैं तो हमारा औसत एक से कम हो गया है, यानी बात वहीं पड़ा। या तो किसी नई संख्या को लेकर आओ या किसी संख्या को निकाल दो, औसत में उतने ही का डिक्रीज होगा या उतने का इंक्रीज होगा बराबर, ठीक है। औसत में अगर हम इंक्रीज की बात करें या डिक्रीज की बात करें, वो बराबर होगा हमेशा डिफरेंस के आधे के, हमेशा होगा डिफरेंस के आधे के, हमेशा डिफरेंस के आधे के। अगर आप लास्ट में नंबर को जोड़ रहे हैं या लास्ट से नंबर को घटा रहे हैं, कोई नया नंबर आएगा तो वो उनके अंतर से आधे से बढ़ा देगा औसत को, और कोई नया नंबर जाएगा, पुराना नंबर जाएगा तो वो औसत को घटा देगा उसके डिफरेंस के आधे से। प्रत्येक संख्या के चलते जो होगा वो अंतर कितने का आएगा, डिफरेंस का आधा। यहाँ पर बोला गया है 25 संख्याएँ हैं और उनका औसत पुराना कितना है, के है। पाँच संख्याओं को आपने निकाल दिया तो पाँच संख्याओं के चलते जो औसत में डिक्रीज आएगा वो कितने का आएगा, आप बोलेंगे सर, ठीक है, डिफरेंस का आधा यानी एक का आधा और कितने संख्याओं के चलते, पाँच के चलते, यानी ढाई की कमी आएगी। कितने की कमी आएगी? ढाई की कमी। पुराना एवरेज के था, नया एवरेज पूछा गया है, यानी के में से 2.5 कम ऑप्शन नंबर बी। अगर यही बोला जाता कि पाँच संख्याओं को जोड़ दीजिए तो उत्तर हो जाता के प्लस टू पॉइंट फाइव। अगर यही बोला गया पाँच संख्याओं को निकाल दीजिए तो उत्तर हो जाएगा 2.5। हर संख्या के चलते 0.5 की बढ़त तो पाँच के चलते 2.5 की बढ़त, हर संख्या के चलते 2.5 की कमी तो पाँच के चलते 2.5 की कमी। नेचुरल नंबर का सीरीज है इसीलिए k प्लस टू पॉइंट फाइव है, k माइनस टू पॉइंट फाइव है। यहीं ऑड या इवन रहता तो यहाँ k प्लस फाइव होता और यहाँ k माइनस फाइव होता। क्लियर है? क्योंकि उनका अंतर जो होता है वो दो का होता है और दो का आधा एक हो जाएगा इस वजह से। सवाल में देखिए बड़ा शानदार क्वेश्चन पूछा गया नेक्स्ट कि 20 कॉन्टिन्यूअस नेचुरल नंबर का जो औसत है वो k है। पहले चार नंबर को अगर आप निकाल देते हैं, आप देखो ये बड़ा अच्छा हो गया। पहले चार नंबर, ये एकदम नायाब कंसेप्ट है, यूनिक कंसेप्ट है, शायद इसके बारे में आपने भी नहीं पढ़ा होगा अभी तक, तो इस बात को समझिए, ये बहुत जरूरी है। बहुत बच्चे यहाँ पर नन ऑफ these में उत्तर टिक कर देंगे, लेकिन यहाँ पर ये आपको काम नहीं करना है। आपको एक छोटा फंडामेंटल है ना, एवरेज के साथ आपको खेलना है। आपको समझना है कि यार अगर मैं शुरू की संख्याओं निकालूं तो औसत पर क्या प्रभाव पड़ेगा, अगर मैं बाद की संख्या निकाल रहा हूं तो औसत पर क्या प्रभाव पड़ेगा। दोनों पर सेम प्रभाव नहीं होता है। उदाहरण के तौर पर समझिए, जैसे हमने आपके सामने एक नंबर लिख दिया, सीरीज लिख दिया, एक दो तीन चार पाँच छः और सात लिख दिया हमने यहाँ पर आपके सामने सात नंबर। इनका जो औसत होगा वो कितना होगा, चार होगा, तीन संख्या इधर तीन संख्या इधर, ये इनका औसत होगा। समझना मेरी बात को, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर पीछे की दो संख्या गायब कर देता हूं, अगर मैं यहाँ पीछे की दो संख्या गायब कर देता हूं तो वो सीरीज क्या बन जाएगी, एक दो तीन चार और पांच की सीरीज बन जाएगी। उस केस में जो औसत होगा वो कौन वाला होगा, बीच वाला होगा। समझ रहे हो मेरी बात को, औसत क्या होगा, बीच वाला होगा। आपने प्रभाव देखा, पीछे से जब दो संख्या कम की तो औसत आपका कितने से कम हो गया, एक से कम हो गया। अब जरा एक और काम कर दो, अब आप जो है इसी सीरीज में, इसी सीरीज में आगे की दो संख्या को घटा दो, ऊपर वाली सीरीज में पीछे से दो संख्या नहीं आगे से दो संख्या घटा दो, तो आपकी ये सीरीज क्या हो जाएगी, हो जाएगी तीन चार पाँच छः और सात। औसत हमेशा कौन सा होता है, हमेशा बीच वाला होता है, यानी ये आपका एवरेज हो जाएगा। ठीक है, तो आप मेरी बात को समझो, आपका औसत चार से तीन हो गया है यहाँ पर और आपका औसत यहाँ चार से पाँच हो गया है। तो कहने का मतलब ये है कि जब आप किसी संख्या को पीछे से घटाते हैं, जब आप किसी संख्या के आखिरी अंकों को कम करना शुरू करते हैं, तो आपका जो औसत में कमी आता है, जो डिक्रीज आता है, ठीक है, वो कितने का आता है, तो आप बोलेंगे डिक्रीज जो आएगा वो आएगा डिफरेंस का हमेशा आधा। ठीक है, इनका अंतर कितना है, एक एक का है, तो एक एक के आधे से डिक्रीज आ जाएगा, एक का आधा यानी डिक्रीज आ जाएगा। लेकिन वहीं जब किसी संख्या को आप जो है पीछे से कम करते हैं, पीछे के बजाय आगे से कम करना शुरू कर देते हैं, तो आपका औसत बढ़ता है, तब कम नहीं होता, बढ़ता है, और उस केस में इंक्रीज कितना होगा, तब भी डिफरेंस का आधा। मतलब जो पॉइंट नोट करना है, the point to be noted my lord, बोलते हैं ना ऐसे कोर्ट में, The point to be noted my lord तो माई लॉर्ड जो पॉइंट आपको नोट करना है वो ये करना है कि कोई भी सीरीज हो, अगर आप उसके शुरू के अंक घटाना कम कर रहे हैं, शुरू के अंकों को हटा रहे हैं, आपका औसत भागते जाएगा। आप ऐसे भी सोचो ना, शुरू में तो छोटी संख्याएँ रहती हैं, छोटी संख्याओं को निकालोगे तो सिर्फ बड़ी बड़ी संख्याएँ बच जाएँगी और बड़ी बड़ी संख्याओं का औसत ज्यादा होगा, ठीक है। लेकिन अगर आखिरी के संख्याओं को निकालना शुरू करोगे, जो बड़ी बड़ी संख्याएँ हैं, तो उनके चलते औसत में कमी आती है, डिक्रीज आती है, इसीलिए औसत यहाँ से पीछे की तरफ भागता है। लेकिन अगर शुरू के संख्याओं को निकालोगे तो औसत आगे की तरफ भागेगा, यानी बढ़ेगा, ठीक है। तो बाद की संख्याओं के निकालने के चलते औसत हमारा कम होता है, शुरू के संख्या के निकालने के चलते औसत हमारा बढ़ता है। कितने से कम होता है, कितने से बढ़ता है, हमेशा जो भी सीरीज रहे उसके डिफरेंस के आधा। ये एक संख्या के लिए नियम है, जितनी संख्या के लिए निकालोगे उसको एन से गुना कर दोगे। क्लियर हो गया ये बात यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम जैसे देखते हैं, बोला गया है 20 नेचुरल नंबर की वैल्यू जो है औसत है वो k है। अगर शुरू के चार नंबर आप एक्सक्लूड कर देते हैं तो आपसे नया नेचुरल नंबर पूछा गया है। शुरू के नंबर के हटाने से औसत बढ़ता है कि घटता है? आप बोलेंगे सर शुरू का निकाल दिया मतलब खाली बड़ी बड़ी संख्याएँ बची हैं तो औसत बढ़ेगा। तो जो इंक्रीज आएगा वो कितने का आएगा? तो आप बोलेंगे सर इंक्रीज बराबर डिफरेंस का आधा। हर नेचुरल नंबर के बीच का अंतर कितना होता है? एक का, उनका आधा इतना। कितनी संख्याओं की बात की गई है? चार की बात की गई है, यानी आप में दो का इंक्रीज आएगा। कितने का इंक्रीज आएगा? दो का इंक्रीज आएगा, यानी पुराने वाले औसत से दो बढ़ जाएगा, यानी इसका आंसर के प्लस टू होगा। ऑप्शन नंबर जो सी है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो सी है वो क्या है? करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट बात किया गया है 110 नंबर क्वेश्चन देखिए। What is the average of first eight multiple of six among natural number. देखो मैंने आपको क्या कहा, किसी भी संख्या का अगर आपको औसत निकालना है, ठीक है, या किसी भी सीरीज का आपको औसत निकालना है, तो आपको उसके पहले और आखिरी संख्या को जोड़कर भाग कर देना होगा। जैसे यहाँ पर कहा गया है छह के पहले आठ मल्टीपल, ठीक है, छह के पहले आठ गुणनजों का औसत क्या होगा? छह के आठ मल्टीपल, यानी छह का पहला मल्टीपल छह होगा, दूसरा बारह होगा, तीसरा अट्ठारह होगा, और इसी तरीके से उसका आठवां मल्टीपल कितना होगा? अड़तालीस होगा। मुझे क्या करना है, इन सब का जो है औसत निकालना है। देखो ये एक सीरीज में है, सीरीज मतलब एपी में है, जहां पर इनका जो कॉमन डिफरेंस है वो सेम है। कोई भी ऐसी सीरीज हो दुनिया की जिनके बराबर का अंतर अगर समान है, ठीक है, बराबर का अंतर अगर समान है, तो उनका जो हम औसत निकालते हैं, जो एवरेज निकालते हैं, वो हमेशा होता है पहले वाले को आखिरी वाले के जोड़ के आधा कर दो। छः में अड़तालीस को जोड़ो यानी चौवन, और चौवन का आधा हो जाएगा हमारा उत्तर, यानी सत्ताईस जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। एमटीएस का क्वेश्चन पूछा गया था। कोई फर्क नहीं पड़ता, वो छः के मल्टीपल की बात करता है, सात के मल्टीपल की बात करता है, आठ के मल्टीपल की बात करता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पर यह भी बोलता कि सात का जैसे मान लो ये भी बोलता, ठीक है, मान लो यहाँ पर ऐसा कह दिया जाता है इक्कीस, फिर अट्ठाईस, ऐसे करते करते मान लो चौदह सौ बोला गया कि ये जो है सात के मल्टीपल के सीरीज हैं।
ये <clears throat> तीसरा मल्टीपल हो गया, ये आपको इस तरीके से सीरीज हो गया, इनका औसत बताओ। पहला और आखिरी को जोड़कर क्या कर दो, आधा कर दो, वही इनका क्या हो जाएगा, औसत हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट आपसे बोला गया है average of square from one to five, शुरू के पाँच संख्याओं का जो एवरेज है वो बताने को। कोई दिक्कत की बात नहीं है, शुरू के पाँच संख्याओं के स्क्वायर का बताना है, हमें फॉर्मूला पता है। फॉर्मूला क्या होता है आप बताइए स्क्वायर का। आप बोलेंगे सर अभी तो पीछे आपने कहा था याद करने को, तो याद करने को हमने कहा था, तो बताओ स्क्वायर का क्या होगा। स्क्वायर का होता है n into n plus one, ठीक है, into two n plus one by six, two n plus one by six. लेकिन ये सम होता है, औसत नहीं होता। और इस सम को जब आप एन से भाग कर देते हैं तो इसका औसत जो हो जाता है वो हो जाता है n plus one into two n plus one by six. यानी कितनी संख्याओं की बात की गई है, पाँच की, तो पाँच जमा एक छः हो जाएगा, पाँच दूनी दस और एक एक ग्यारह, एक ग्यारह बटे हो जाएगा छः, छः से छः खत्म, उत्तर हमारा कितना आएगा, उत्तर हमारा ग्यारह आएगा। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। सीपीओ का सवाल था, पूछा गया था, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, फिर उसके बाद अगला सवाल आपसे पूछा गया है average of first 55 even number. ठीक है, तो हमें बात याद रखना है बड़े अच्छे तरीके से, इवन नंबर के केस का वापस से रिवीजन करना है कि इवन नंबर का सम कितना होता है और इवन नंबर का जो है हमारा एवरेज कितना होता है। ठीक है, हमेशा ध्यान रखना, फर्स्ट हमें एन नंबर की बात बोलेगा तो इवन नंबर का जो सम हो गया वो हमेशा होता है आपका n into n plus one. ठीक है, और इसी औसत को, इसी सम को एन से भाग कर दोगे तो वो उसका क्या हो जाएगा, औसत हो जाएगा, यानी एन प्लस वन हो जाएगा। तो बोला गया है पहले पचपन संख्याओं का औसत, यानी पचपन जमा एक हमारा उत्तर कितना हो जाएगा, छप्पन हो जाएगा। 56 is the correct answer. ठीक है, कोई दिक्कत की बात यहाँ पर। चलिए अगला सवाल देखिए। अगला सवाल हमसे बोला है एवरेज ऑफ फर्स्ट 101 डैश नंबर इज 102। उल्टा सवाल आपसे घुमाकर पूछ दिया, पहली 101 किस तरह की संख्याओं का औसत 102 होता है, इससे एक ज्यादा है, एन प्लस वन है, तो ये इवन नंबर होगा, ना ऑड होगा ना नेचुरल होगा, ये क्या होगा, इवन नंबर होगा कि एवरेज ऑफ फर्स्ट 101 even number is equal to 102। CHSL में पूछा गया है 2019 में। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ देखिए, क्वेश्चन नंबर 114 क्या कहा है आपसे। सवाल में आपसे कहा गया है कि पाँच लगातार सम संख्याओं का औसत जो है वो m है। पाँच लगातार, ठीक है, सम संख्या, सम संख्या यानी यहाँ पर इवन नंबर हो गया, इवन नंबर का जो है वो क्या है, औसत m है। अगर अगले पाँच इवन नंबर को भी आप इंक्लूड कर देते हैं तो एवरेज ऑफ टेन नंबर जो होगा वो क्या होगा। आपको अभी मैंने बताया कि हर नंबर के चलते, हर इवन नंबर के चलते, हर ऑड नंबर के चलते औसत हमारा एक से बढ़ता है। तो पाँच लोगों की बात हुई है तो औसत हमारा क्या बढ़ेगा, पाँच से बढ़ेगा, m plus five is the correct answer.
बाकी आपको सीरीज में भी ध्यान रखना है, तो आप ऐसे समझिए कि यहाँ पर हमारा इवन है, यहाँ पर जो प्रत्येक संख्या के चलते औसत में जो इंक्रीज होगा, परसेंटेज इंक्रीज नहीं कहेंगे, औसत में जो हमारा इंक्रीज होगा एवरेज में वो कितना होगा। मैंने आपको क्या कहा, जो भी सीरीज होती है उसके अंतर का आधा। इवन है तो दो चार छः आठ आएगा, दो संख्याओं के बीच का अंतर कितना होता है, दो का होता है, तो डिफरेंस का आधा, ये एक संख्या के चलते होगा, पाँच संख्या के चलते बोला है तो पाँच से गुना करो, यानी आपका औसत पाँच से बढ़ेगा। तो पुराने वाले औसत यानी m में आपको पाँच बढ़ा देना है, m प्लस फाइव जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया है, what is the average of 15 whole number. पहली 15 वोल नंबर का जो है वो औसत क्या होगा। ठीक है, तो बात करते हैं, सबसे पहला वोल नंबर क्या होगा, जीरो, फिर उसके बाद क्या होगा एक, फिर उसके बाद क्या होगा दो, ये जाता जाएगा तो सबसे आखिरी वोल नंबर जो होगा वो होगा चौदह। अगर एक से गिनती शुरू होती तो पंद्रह तक जाती, जीरो से शुरू हुई है तो चौदह तक जाएगी। इसका औसत मुझे बताना है। हमेशा ध्यान रखो, औसत का मतलब पहला प्लस आखिरी बटे दो, यानी जीरो प्लस चौदह बटे दो। ठीक है, तो उत्तर कितना आएगा, सात जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी। कोई भी सीरीज हो, किसी की भी सीरीज हो, ऑड की हो, इवन की हो, नेचुरल की हो, मल्टीपल की हो, हमें कभी भी उनका औसत बताना है तो पहले और आखिरी को जोड़कर क्या कर देना है, आधा कर देना है। ठीक है, चलिए अगला सवाल आपके सामने है, थोड़ा बड़ा सवाल है, पढ़ेंगे और तब इसका उत्तर देंगे। ठीक है, 116 नंबर बोला गया है कि एवरेज ऑफ 20 कॉन्सिक्यूटिव इवन नंबर, लगातार के 20 जो हैं वो सम संख्याओं का औसत m है, 20 सम संख्याओं का औसत m है। अगर अगली आठ संख्याओं को हम इसके अंदर इंक्लूड कर देते हैं तो नया एवरेज क्या होगा। आप मुझे बताओ, 20 संख्याओं का औसत m है, अगली आठ को जोड़ेंगे तो औसत आठ से बढ़ जाएगा, क्योंकि सम संख्याओं के केस में क्या होता है, अंतर होता है एक का। हर एक संख्या के चलते औसत एक से बढ़ेगा, दो के चलते दो से, तीन के चलते तीन से, तो आठ संख्याओं के चलते औसत हमारा कितने से बढ़ेगा, आठ से। तो पहले वाले का उत्तर होगा एम प्लस एट, जो हमें दिख रहा है दूसरे ऑप्शन में। दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं, लास्ट फोर नंबर को हम निकाल देते हैं तो औसत में हमारा क्या प्रभाव पड़ेगा। आपको जैसे कि पता है कि अगर हम पीछे से संख्याओं को निकालते हैं तो हमारे बड़े-बड़े नंबर गायब हो जाएँगे, हमारा औसत कम हो जाएगा। और कितने से कम होगा, वहीं डिफरेंस के आधे से, यानी हम यहाँ पर लास्ट के फोर नंबर की बात करते हैं तो एम माइनस फोर आना चाहिए, एम माइनस फोर आ रहा है। फिर बोलता है शुरू के छह नंबर को अगर आप गायब कर देते हैं तो नया एवरेज क्या होगा। मैंने आपको जैसे बताया कि शुरू के अगर आप नंबर को गायब करते हो तो छोटी-छोटी संख्याएँ गायब हो जाएँगी, यानी हमारा औसत बढ़ जाएगा। कितने से बढ़ेगा, उनके अंतर के आधे से। ठीक है, तो उनका अंतर कोई भी इवन नंबर में अंतर कितने का होता है, एक का होता है। ठीक है, हर इवन नंबर में दो दो का अंतर होता है, तो दो के अंतर के आधा, यानी दो का आधा एक से। हर नई संख्या को हटाओगे, हर एक संख्या को हटाओगे तो औसत एक से बढ़ेगा। छह संख्या को हटाने की बात हुई है तो औसत हमारा छह से बढ़ेगा। ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। वाइंड अप करता हूँ, समझो मेरी बात को। मेरे कहने का मतलब है कोई भी सीरीज हो, ऑड की हो, इवन की हो, किसी की भी हो, कोई नई नंबर को ला दोगे, ऐड करोगे तो आपका औसत उनके अंतर के आधे से बढ़ेगा। ठीक है, कोई नए नंबर को हटाओगे, पीछे की तरफ से हटाओगे ना, कोई नंबर है पीछे की तरफ से हटाना है तो औसत में कमी आएगी उनके अंतर के आधे से। और किसी संख्या को उसके शुरू से हटाना है तो उस केस में औसत बढ़ेगा। मतलब ऐसे समझ लो कि किसी संख्या को अगर हम ऐड करते हैं तो औसत बढ़ता है, या शुरू के नंबर को गायब करते हैं तो औसत बढ़ता है। घटता सिर्फ एक ही कंडीशन में है, जब किसी संख्या को हम पीछे से घटाते हैं। ठीक।